Hello guys pair of straight line का वन मोर THEOREM देखते हैं, जो है homogeneous इक्वेशन THEOREM. और अगर आपको पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का THEOREM में, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन के THEOREM में एक्यूट एंगल मिस होगा तो होमोजीनियस कंफर्म आ सकता है, मतलब दोनों में कंफर्म एक आ सकता है, ओके ना। तो दोनों भी फोर मार्क्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो सबसे पहले देखते हैं बेटा ये THEOREM में बोला गया क्या है और आपको प्रूफ करना क्या है। तो सबसे पहले देखो बेटा क्या बोला, homogeneous इक्वेशन दिया है degree of two x and y, तो एक पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन दिया। क्या दिया बेटा पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का equation, a x square plus two h x y plus b y square equal to zero. ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है बेटा कि represent a pair of line passing through origin बोल रहा है बेटा। क्या बोल रहा है, passing through origin h square minus a b is not equal to zero. आपको यहाँ पे दो केसेस बनाने हैं। सबसे पहला केस है आपको कि, अ, केस वन जो है b is equal to zero लेना है, मतलब जो इक्वेशन दिया गया है b के जगह जीरो पुट कर। क्या इक्वेशन है बेटा, x square plus two h x y two h x y plus b y square equal कितना है बेटा, जीरो। तो आपको यहाँ पे क्या पुट करना है बेटा, b के जगह जीरो पुट करना है, पासिंग थ्रू ओरिजिन बोले तो, मतलब b के जगह एक बार जीरो डालना है, दूसरी बार b is not equal to zero डालने के बाद क्या हो सकता है। देखो बेटा यहाँ पे b के जगह अगर जीरो पुट करूँगा तो इक्वेशन क्या आता है मेरे को, a x square plus two h x y plus b के जगह जीरो डालूँगा तो पूरा टर्म ही जीरो हो जाता। तो इक्वेशन में से कॉमन क्या निकलता है बेटा, इक्वेशन बचा अपने को a x square plus two h x y is equal क्या बेटा, जीरो। इसमें से कॉमन क्या निकलता, एक्स कॉमन निकलता, बचता कितना, a x plus two h y is equal to zero. Okay, निकल गया बेटा पहला इक्वेशन आपको x is equal to zero, और उसके बाद क्या बोला बेटा, h x plus two h y equal to zero. Clear. तो यहाँ पे दो बैलेंस हो गए अपने को, ठीक है ना। अब देखते बेटा सेकंड केस। सेकंड केस में क्या करना है आपको, b is not equal to zero लिखना है। क्या लिखना है, b is not equal to zero, मतलब b के जगह जीरो नहीं, नॉट इक्वल टू जीरो करना है। तो इक्वेशन क्या है बेटा अपने पास, सबसे पहले a x square plus two h x y plus कितना है बेटा, b y square is equal कितना है, जीरो, ठीक है ना। देखो बेटा यहाँ पे करना क्या है आपको, सबसे पहले मल्टीप्लाई करना है b से, मल्टीप्लाई बाय b।
बोथ साइड, ठीक है ना। तो क्या आता है बेटा यहाँ पे देखो मल्टीप्लाई तो a b x square plus two b h x y plus b square y square is equal to कितना है बेटा, ठीक है। इसको थोड़ा प्रॉपर वे में लिख लेते हैं, कैसे लिख लेते हैं बेटा, b square b square y square plus two b h x y और इज इक्वल टू उसको उधर भेज देता बेटा, उधर भेजूँगा तो क्या होगा ए बी एक्स स्क्वायर, ठीक है। इससे आपको एम वन एम टू की वैल्यू निकल जाती है बेटा, ठीक है ना, नॉट इक्वल टू जीरो से। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे बेटा, बोथ साइड ऐड करेंगे, एडिंग बोथ साइड क्या ऐड करूँगा बेटा, एच स्क्वायर और एक्स स्क्वायर ऐड करता, adding h square x square in both side, okay. तो देखो बेटा ऐड करें तो क्या आ जाता देख लेना यहाँ पे, तो ऐड करूँगा तो क्या होगा बेटा, h square x square plus b square y square plus two b h x y, two b h x y plus is equals to, add करना है बोथ साइड तो क्या लिखूँगा बेटा, h square x square minus a b x square. चलो यहाँ पे कुछ फॉर्मूला ऑब्जर्व हो रहा है बेटा आपको, कौन सा फॉर्मूला ऑब्जर्व हो रहा है, a plus b whole square का फॉर्मूला ऑब्जर्व हो रहा है, है ना। तो यहाँ पे क्या लिख लेते बेटा अपन, a plus b b whole square, मतलब a plus b whole square, a square plus b square plus two a b. और इधर क्या लिख लेते बेटा, एक्स स्क्वायर को कॉमन निकालता, बचेगा क्या बेटा, h square minus a b बचेगा। तो अपने फॉर्मेशन में लिख लेते बेटा इसको, क्या लिख लेते देखो, एच एक्स प्लस कितना है बेटा, बी वाई होल स्क्वायर और इज इक्वल टू इसको क्या लिख लेता बेटा, x into under root of h square minus a b लिख सकता बेटा इसको, और होल स्क्वायर लिख देता, जो ऑर्डर है वो ऑर्डर में आ जाता, ठीक है ना। उस टर्म को अगर इधर भेज दूँगा तो क्या आ जाएगा बेटा, h x plus b y whole square minus x into कितना आता बेटा, h square minus a b whole square is equal to कितना आता बेटा, जीरो। तो इसको देखे तो कुछ फॉर्मूला ऑब्जर्व हो रहा है बेटा, <coughs> a square minus b square का फॉर्मूला, ओके। तो उस फॉर्मूले को अपन कैसे लिखे देखो बेटा यहाँ पे, a square minus b square, तो ये बोले तो कौन है बेटा, h x plus b y minus x into क्या है बेटा, h square minus a b, a minus b हो गया, ए प्लस बी बोले तो बीच में क्या आएगा बेटा, h x plus b y plus x into क्या लिख लेते बेटा, under root of h square minus a b is equal क्या आता है बेटा, जीरो, ओके बेटा, a minus b into a plus b. तो अब दोनों को क्या करते बेटा, अलग अलग कर देते, अलग अलग कर दिए तो क्या हो जाता, h x plus b y minus x into क्या बेटा, h square minus a b is equal to क्या होता है बेटा अपन को यहाँ पे जीरो आ जाता।
तो देखो बेटा यहाँ पे क्या लिख लेता हूँ, b y h x minus x into कितना है बेटा, h square minus a is equal to क्या होगा बेटा, ज़ीरो। देखो बेटा इसमें से एच एक्स में से बी वाई एक्स कॉमन निकालता बेटा, बचेगा कितना, h minus under root of h square minus कितना आता बेटा, ए बी इज इक्वल क्या बेटा, ज़ीरो। तो एक काम कर सकते हैं बेटा, b y is equal to इस टर्म को अगर उधर भेजूँगा तो क्या होता है बेटा, minus h square minus a b into बाजू में कौन है बेटा, एक्स। तो अब समझ लो बेटा y इज इक्वल टू इसको माइनस से अगर मल्टीप्लाई करें तो minus one plus under root of कितना आएगा बेटा, h square minus a b into क्या है बेटा, एक्स, ब्रैकेट खोल दिया और होल लगा के एक्स लिखा, डिवाइड बाय कौन आया बेटा, बी। अब ये आपको कौन से फॉर्म में दिख रहा है बेटा, y is equal to m one x form में दिख रहा है बेटा, मतलब ये पूरा टर्म आपका क्या होगा बेटा, एम वन टर्म में आ जा रहा है बेटा, आ गया एम वन अपना minus h plus under root of h square minus a b upon b, ठीक है। अब उसके बाद आपको इसमें से क्या निकालना है बेटा, एम टू निकालना। एम टू कैसे निकलेगा, देखो यहाँ से निकाल देता हूँ, ये निकाल देता हूँ बेटा आपको। अच्छा देखते हैं यहाँ पे सेकंड इक्वेशन क्या बना बेटा अपने पास, h x plus b y plus x into कितना है बेटा अपने पास, under root of h square minus a b, okay, is equal to क्या है बेटा, ज़ीरो। चलो अब इसको कैसे लिख लेते हैं बेटा, b y plus h x plus कितना है बेटा, एक्स, अंडर रूट ऑफ कितना होगा बेटा यहाँ पे, h square minus a b is equal to क्या होगा बेटा, ज़ीरो। कॉमन क्या निकलेगा बेटा इसमें से, एक्स कॉमन निकाल दो, एक्स अगर कॉमन निकलेगा तो बचेगा क्या, h plus under root of h square minus a b is equal to, तो बी वाई इज इक्वल क्या लिखता बेटा, इसको इधर भेज दूँगा तो राइट साइड भेज दूँगा तो minus h minus under root of h square minus a b into बाजू में कौन है बेटा, एक्स है। वाई इज इक्वल कितना होता है, minus h minus under root of h square minus a b into x divide by क्या है बेटा, बी। किसकी वैल्यू निकली बेटा आपको, y is equal to m two x की वैल्यू निकल गई, <coughs> मतलब दो स्लोप आपको निकल गए, राइट। THEOREM प्रूफ हो गया बेटा, पासिंग थ्रू ओरिजिन, ओके। तो एक केस निकला आपका b is equal to zero, दूसरा केस निकला b is not equal to zero. और आखिरी में आपको लिखना है homogeneous equation is a degree of equation, ये आपको यहाँ पे नीचे लिख देना है, ठीक है ना। इसके लिए फोर मार्क्स रहेंगे बट आपको केस वन और केस टू कंपलसरी लिखना है, तभी आपको फोर मार्क्स मिलेंगे, नहीं तो नहीं मिल सकते। एग्जैक्टली दो भी केस लिखने हैं, b is equal to zero, b is not equal to zero. Thank you.